हेलो प्रेंट्स मीना कुट्स में आपका स्वागत है आज हम वेट चीज बॉल्स की रेसिपी बनाने जा रहे हैं यह बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है इसको बनाना बहुत ही आसान है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए आज हम वेट चीज बॉल्स की रेसिपी बनाने जा रहे हैं उसके लिए जो सामगरी हमें लगने वाली है उसमें हमने लिया है यह तीन आलू हमने बॉल करके लिये है जिसका हमने चिलका निकाल के लिया है ये एक बड़ा चम्मच हमने सिम्ला मिल्च लिया है बारिक कट करके ये एक बड़ा चम्मच हमने गाजर बारिक कट करके लिया है एक टीस्पून हमने चिली फ्लेक्स लिया है ये कुछ धनिया पत्ति हमने बारिक कट करके लिया है हाफ टीस्पून हमने ब्लैक पेपर जो अब शबब दोते तक्समा परटना कर रिए होग है, झालेट ब्रौया और व्यूनिया है तो आए लिए लाँ के साखत आविया graphie in विशेष और मेंसरि करे लेदा कि विश या मेśलेगा, है चीज वाल बहुद है, यह मोजरेला चीजें एन्दर हमें वेज बाल मेंस्ति ह अच्छी तरह से मैश करना है आलो को फिर इसमें हम सारे चीजे आड़ करेंगे यह देखिए फ्रेंज हमारे आलो पूरी तरह से मैश हो चुके है अभी हम सब चीजे इसमें आड़ करते हैं नमक लेंगे स्वाधनुसर लीजिए मैंने हापती स्पून लिया है यह चीली फ्लेक्स है ब्लैक पेपर पाउडर है जो वेजिटेवल हमने लिया है इसमें सिमला मिर्च है गाजर डालेंगे आप इसमें कौन भी डाल सकते हो अगर आपके पास है और आपको पसन है यह थोड़ी से धनिया पत्य हम इसमें डालेंगे और कौन शावर लिया है हमने दो टेबल स्पूर वह इसमें आड़ करेंगे और यह प्रोसेश चीज हमने लिया है इसको हम इसमें ग्रेट करके डालेंगे यह लिके फ्रेंज यह पूरा क्यूब हम डाल देंगे इसमें आपको चाहिए तो आप और भी ज्यादा भी डाल सकते हैं अब हम इन सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करके लेंगे इसे अच्छी तरह से हाथ से मिक्स करेंगे क्योंकि हमें इनके बॉल्स बनाने हैं अब हम आपको थोड़ा सा ओईल लगाएंगे और इनके गोले बनाएंगे एक की साइज के सब गोले बनने चाहिए पहले हम गोले बनाके रखते हैं अगर आलू का जो मिश्टन हमने बनाया है वह हाथ को चिपकता है तो बीच बीच में हम तोड़ा सा ओईल हाथ को लगा लेंगे यह दिखे इस तरह से हमने सबी बॉल्स में चीज डाल लिया है अंदर अंदे को फोर्ट के हम प्लसा बीच कर लेंगे इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे इसे बीच करके रखेंगे यह हम साइड में करते हैं और यह जो हमने तीन टेबल स्पिन माईदा लिया था इसमें भी हम थोड़ा सा नमक डालके इसकी भी पेस्ट बना लिए अब अब अगे का प्रोसेस करते हैं जो बॉल्ल हमने स्टफ कीए है चीज से उसको हमें Jya Hoonее Maid ka Pesto Bana है कि इसमें आलने का है और यसे निकाल के उसको를 क्रेट करना है मेल कॉट करना है जब तरह से हम करके लेंगे पूरी तरह से उसे अच्छे से डीप करना है मैं देखिए इसमें तो यह देखिए मैं सभी बॉल सभी इस तरह से कोट करके लेती हूं दो बच्चे मैं दिखा थे वापिसे आपको इसरे हाथ से ब्रेड कर मुस्के पर डालना है और इच्छे से कोट करना है अच्छे से सभी से कोट हुआ है हमारा बॉल हम आगे का की में से ब स्थ कोट करना है। का कोटिंग ज्ञाहिक हैं ज्यादा नहीं होना चाहिए। इसके उप्र ऐसे लम्ज जैसे आ जाते हैं कोटिंग के टैश के अध्याद रखना है। अच्छी तरह सब इस एम बॉल तुमां के ऊसको पूट करना है। कि यह देखिए फिरिंड्व से और इसमंटो से दिखाती हूं यह ठीए फूरी तरह से हमारा बॉल हो छुपा लेुए दिख़ोफेंगे से पूल्स को कोटींग रिया है यह लास्टे साट ओंड़ मैं वापिस आपको दिखाथी हूं करने के बाहले के बाहले और इसे पूरी तरह से किरींगे तरह से कि आप ओईल को हमने पहले गरम करने के लिए रखा था अभी ये बॉल्स हम इसमें डालेंगे ज्यादा बॉल्स अटेटाइम नहीं डालना ही तीन चारी बॉल्स हमें अटेटाइम डालेंगे इस तरह से फोक से भी आभी से पलब सकते हैं एक सैट से कलर आने के बाद हम सिर्फ सिर्फ इस विशाड फ्लिप करेंगे ये दिखेए फ्रेंच सबीक दोनों सैट से कलर आ चुका है बॉल्स को हम भी काल दोते हैं वापी से चार पाज बॉल्स हमने इसमें डाल लिये हैं एक सैट से कलर आने के बाद हम इने जिफ्ट करेंगे चाहिए तो आप ऐसे छोटे चम्चे से उपर से भी ओल लाई सकते हैं बॉल्स बहुती नाजू करेते हैं कि हम आलू से इसे बनाते हैं तो इसके हुझे से इसे फोक से या छोटे चम्चे से हिलाओ और टूटे नहींगे यह देखे किना अच्छा कलर आया है हमारे बॉल्स के उपर अब हम इने निकाल देते हैं इस तरह से यह कट हो जाते हैं इस तरह से हम सभी बॉल्स अभी प्राइब कर लेंगे यह देखिए फ्रेंड्स हमारे बॉल्स को कितना अच्छा कलर आया है अभी हम यह सभी बॉल्स निकाल लेते हैं किये फ्रेंड्स हमारे चीज़ बॉल्स कितने अच्छे बने हैं आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर मेरी रेसिपी आपको पसना आती है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलत यही किसी नए और टेस्टर रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई एंड थेंक यू